हेलो दोस्तों दोस्तों गनेश चतुर्थी के अवसर पर आज मैं आपको मोदक और मोदक से बनने वाली खीप की रेस्पी बताने जा रही हैं जैसा कि हम सब जानते हैं गनेश जी को मोदक बहुत पसंद है इसलिए जब भी गनेश जी की कोई पुजा होती है तो यह मोदक ज़रूर बनते हैं पहले पानी गरम कर लीजिए अब हम चावल काटा ले लेंगे अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिए थोड़ी शपकर अब हम गरम पानी से इस आटे को मून लेंगे नारियल को दो तरह सिप्ट करना है यह देखिए स्टफिंग के लिए पहले हम नारियल के इंप्रीस को ग्राइंड कर लेंगे यह देखिए नारियल को हमें कुछ इस तरह से क्रेंड कर लेंगे मोदक की स्टफिंग मनाते हैं अब पैम में थोड़ा सा घी डालकर इसमें इलैची डालके हम थोड़ा सा फ्राइ करेंगे अब यह नारियल हम इस घी में फ्राइ करेंगे ध्यान रखने के बात यह है कि यह जब भुरा है यह ज्यादा ब्राउन नहीं होना चाहिए बस इसकी नमी चल जानी चाहिए अब हम थोड़ा गुड लें लेंगे अब शकर भी ले सकते हैं अब हम यह गुड इसके अंदर डाल लेंगे अब हम इन दोनों का अच्छी तरह से फ्राइ कर लेंगे यह देखिए हमें इने कुछी तरह से फ्राइ करना है अब हमारी स्टफिंग बनके तयार हो गई है स्टफ से छोटी सी कटोरी बनाईए इसमें यह नायल की जो स्टफिंग है वो डाल दीजिए हम इसे क्लोस कर देंगे कुछ इस तरह से जैसा कि हम जानते हैं सबके पास मोडक के मौल नहीं होते हैं इसलिए आपको बिना मौल के आज काटा चमट से यानि फोक से मोडक का यह जो डिजाइन है वो बनाना चिखा होंगे मोडक को क्लोस करने के बाद हम इस चमट से इस तरह से प्रस करेंगे अब हम इसको उपर से निचे गर हलिका सा प्रस करेंगे जैसे कि हमारा मोडक का शेप बन जाएगा जोश्याय कि हम इगली को भाफ में तकाते हैं हम इने भी असी भाफ में तकाई गे देखिआ दोस्तों हमारे मोदक बनन के तैयार हो गए हैं ये बहुत ही स्वाधिस्ट और हेल्दी भी होते हैं अब हम इन मोलकों की खीर बनाएंगे पहले पानी गरम कर लीजिए ये देखी हमारा पानी गरम हो चुका है अब ये नारियल के कटेवे पीसेज हम इसमें डाल देंगे ये देखी हमने थोड़ा सा चावल खाता लिया है मिर्म पराबिए यो अदुर गूल आटे के इश घोल को हम गरम पानी में ड नेंगे अब यह रोक़ आटे के इस घुल को अ मैं गरम पानी मांटारिश अ प्रड़ में धने घुल COPानी सब्सक्री टालने के बार आटे के में लैंगे जाएंगे अप जितना मीठा पसंद करते हैं इतनी शक्र नमक डालते हैं आप ये ओप्छनर है दोस्तों मैंने इसमें शक्र डाला है अगर आप गुड डाना चाहते हैं तो दाल सकते हैं ये देखें ये रिफ बन गई है अब इसमें हम मोदग डालेंगे हमें इन मोदगों को जड़ा देर इसमें नहीं पकाना है तो कि यह और यह पक चुके हैं बस पांच मेंड के लिए मैं इसमें पका लेजी जब तक कि इस घोल में इस तरह की गुपिले ना आज जाए इसमें पका दे रहे है यह देखे हमारी मोदग की खीर बनके तयार हो गई है यह देखिए हमारे मोदग और उसकी खीर दोनों बन गए हैं आप सब को हमारी और से गनेश चतुर्थी की हार्दिक शुकाम नाएं